नमस्कार, मैं doctor Vipin Bansal, vastu consultant, Bansal Vastu research and coaching centre की ओर से आप सभी को नए वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। आप और आपका परिवार हमेशा ही खुशहाल रहे, उसके लिए वास्तुशास्त्र के दृष्टिकोण से हमेशा देखना चाहिए। जब आपको अपने परिवार के संबंध अच्छे करने हैं तो उसमें साउथ वेस्ट यानी नैऋत्य कोण रिस्पॉन्सिबल होता है। जब यहाँ पर vastu दोष बन जाता है तो उसके कारण कहीं ना कहीं आपसी पारिवारिक संबंध खराब होने के कारण बन जाते हैं। तो ऐसे में आपको करना क्या है, आप अपने घर के साउथ वेस्ट कॉर्नर को चेक करें। यदि वहां पर रेड कलर है या ब्लू कलर है या ब्लैक कलर है या ग्रीन कलर है, किसी भी रूप में ये कलर आ जाते हैं तो वहां पर आपसी संबंध में दिक्कत आने की संभावनाएं बढ़ जाती है। यदि साउथ वेस्ट कॉर्नर में छत के ऊपर ओवरहेड वाटर टैंक रखा हुआ है और वहां से पानी ओवरफ्लो होता है तो उसके कारण भी vastu दोष बन जाता है। अंडरग्राउंड वाटर टैंक नैऋत्य कोने में बना हुआ है तो उसके कारण भी vastu दोष बन जाता है। आपके घर के अंदर संबंध अच्छे नहीं है तो आपको अपने घर के साउथ वेस्ट को यानी नैऋत्य कोने को सही करना है। वहां पर पानी का अंडरग्राउंड टैंक है, यदि पॉसिबल है तो आप उसे जरूर बंद करें। ऐसा करने से मेरा अपना मानना है कि आपके घर के अंदर जो संबंध खराब है, आपसी संबंध जो खराब है, वो ठीक होते चले जाएंगे। ऐसे ही आपको ध्यान रखना है, साउथ वेस्ट कॉर्नर में यदि लुकिंग मिरर आ जाता है तो उसके कारण भी आपस में संबंध खराब होने शुरू हो जाते हैं और कहीं ना कहीं हेल्थ इश्यूज भी बनते हैं। तो इसलिए अपने इस नए साल में पारिवारिक संबंध अच्छे जरूर बनाएं। उसके लिए आप साउथ वेस्ट जोन को सही करें। इसी के साथ जो साउथ वेस्ट जोन को सही करेंगे उसके अपोजिट यानी diagonal opposite north east corner बनता है। नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर को जितना साफ सुथरा रखेंगे, जितना हल्का रखेंगे, उतना ही माइंड आपका सही रहेगा। जब माइंड सही होता है तो आप जो डिसीजन लेते हैं वो आपके अच्छे होंगे। तो इसलिए आपको इन दो दिशाओं को हमेशा ही सही रखना है। नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर को बिल्कुल साफ सुथरा रखना है और साउथ वेस्ट कॉर्नर को मजबूत रखना है, ऊंचा रखना है और इस एरिया में वजन बढ़ाना है। साउथ वेस्ट में आप अपना बेडरूम बनाते हैं तो उससे भी आपके आपसी संबंध अच्छे होते चले जाएंगे। जो बातें मैंने आज आपको बताई उन बातों का ध्यान रखकर अपने घर को सही करना है। ऐसा करने से आपके घर के अंदर खुशियां जरूर आएंगी। आप ये छोटे-छोटे उपाय अपने यहाँ पर जरूर कीजिएगा।
vastu का विषय बहुत बड़ा है, हम धीरे-धीरे करके आगे बढ़ेंगे और आप मेरी वीडियो को रेगुलर देखिएगा, जिससे कि आपको पता चलेगा कि आपके घर के अंदर कहाँ किस दिशा में क्या vastu दोष है और कैसे हम छोटे-छोटे उपाय करके अपने घर को सही कर सकते हैं। क्योंकि घर सही होगा और घर में रहने वालों का व्यवहार अच्छा होगा तो आपका काम करने में भी मन लगेगा, आपका व्यापार भी अच्छा चलेगा और सारे सिस्टम ठीक होते चले जाएंगे। जो बच्चे शादी के लायक हैं और उनकी शादी नहीं हो रही तो साउथ वेस्ट जोन को सही करते ही उनकी शादी होने के योग भी बन जाते हैं। आप मेरी वीडियो को ध्यान से देखें, सुने, समझे और अपने यहाँ छोटे-छोटे बदलाव जरूर करें। आप अपना कीमती समय निकालकर मेरी वीडियो देखते हैं, उसके लिए मैं आपका तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। और आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन का बटन जरूर दबाइएगा ताकि मेरे आने वाली जितनी भी नई वीडियो है उनकी नोटिफिकेशन आपको समय-समय पे मिलती रहे। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।